हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे 1857 से 1947 के बीच ब्रिटिश गवर्नमेंट और इंडियन Princely States के बीच के जो Relations थे वो लगातार चेंज हो रहे थे। एक्चुअली हुआ क्या कि ज़्यादातर इंडियन प्रिंसली स्टेट 1857 रिवॉल्ट के दौरान ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए लॉयल रहे। इसीलिए 1858 में जब कंपनी रूल ख़त्म हुआ और भारत में ब्रिटिश गवर्नमेंट का रूल इस्टेब्लिश हुआ तो इन इंडियन Princely States को उनकी वफादारी का इनाम दिया गया। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया कि अब से ब्रिटिश गवर्नमेंट किसी भी प्रिंसली स्टेट को एनेक्स नहीं करेगी। सभी Princely States को ये विश्वास दिलाया गया कि उनकी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी मेंटेन रहेगी और साथ ही साथ अगर उनकी कोई संतान नहीं है तो भी उनका स्टेट एनेक्स नहीं किया जाएगा और उनका पूरा हक होगा कि वो किसी बच्चे को अडॉप्ट करें और उसको अपना उत्तराधिकारी घोषित करें। ब्रिटिश गवर्नमेंट की इन पॉलिसीज़ से इंडियन Princely States तो काफ़ी खुश थे। और फिर 1876 में ब्रिटेन की महारानी क्वीन विक्टोरिया ने टाइटल अडॉप्ट किया Kaiser e Hind, which means queen empress of India, यानी अब पूरे भारत में ब्रिटिश सोवरेनिटी एम्फसाइज कर दी गई। इसका इम्पैक्ट इंडियन Princely States पर यह पड़ा कि अब उनके इंटरनल अफेयर्स में ब्रिटिश इंटरफेरेंस अलाउड था थ्रू ब्रिटिश रेजिडेंट। इसके अलावा इन Princely States के जो एक्सटर्नल अफेयर्स थे उनकी जो फॉरेन पॉलिसीज़ थी उसको पूरी तरह से ब्रिटिश गवर्नमेंट ही डिसाइड करती थी, यानी 1876 में ये इंडियन Princely States पूरी तरह से ब्रिटिश गवर्नमेंट के सबॉर्डिनेट बन चुके थे। और इस बात को लॉर्ड कर्जन ने भी क्लियर कर दिया था। उन्होंने कहा कि इंडियन प्रिंसली स्टेट में जो भी राजा रूल कर रहे हैं वो बेसिकली ब्रिटिश क्राउन के बिहाफ पर उनके एजेंट के रूप में रूल कर रहे हैं। इसके बाद 1920 में सभी इंडियन स्टेट्स के लिए एक चैम्बर ऑफ प्रिंसेस बनाया गया जिसे Narendra Mandal कहा जाता है। ये एक ऐसा फोरम था जहां पर Princely States के रूलर्स ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट से अपनी नीड्स और एस्पिरेशन डिस्कस कर सकते थे। अगर उन्हें कोई भी दिक्कत है तो वो इस फोरम में डिस्कस कर सकते थे। ये फोरम 1947 तक कंटिन्यू रहा। इसके बाद 1927 में Butler Committee सेटअप की गई। इसके चेयरमैन थे हरकोर्ट बटलर। इस कमेटी को सेटअप किया गया था ताकि ब्रिटिश गवर्नमेंट और इंडियन स्टेट्स के बीच की रिलेशनशिप को और बेहतर ढंग से समझा जा सके और इसे और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए कुछ मेजर्स सजेस्ट किए जा सके। इसके दो ही सालों के बाद यानी 1929 में इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दे दी जिसमें ये बात साफ-साफ कही गई कि डॉक्ट्रिन ऑफ पैरामाउंसी आगे भी चलती रहेगी, यानी ब्रिटिश क्राउन की जो सुप्रीमेसी है ओवर इंडियन Princely States वो बरकरार रहनी चाहिए। इनफैक्ट अगर ब्रिटिश इंडिया में इंडियन गवर्नमेंट बनती भी है, बिना इन Princely States की मंजूरी के उन्हें इंडियन गवर्नमेंट को हैंड ओवर नहीं करना चाहिए। इसके बाद 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया जिसमें एक ऑल इंडिया फेडरेशन बनाने की बात कही गई, यानी एक ऐसी फेडरेशन जिसमें प्रोविंसेस और Princely States दोनों शामिल होंगे। हालांकि यहाँ पर ये भी प्रोविज़न किया गया था कि हर एक प्रिंसली स्टेट के पास ये ऑप्शन होगा कि वो अगर चाहे तो इस फेडरेशन को ज्वाइन करे और अगर ना चाहे तो ना ज्वाइन करे।
तो हुआ क्या कि किसी भी Princely State ने इस फेडरेशन को ज्वाइन ही नहीं किया और अल्टीमेटली ये ऑल इंडिया फेडरेशन कभी बन ही नहीं पाई। और इसके बाद तो 1947 तक स्थिति ऐसी की ऐसी ही रही और बाद में इनमें से ज़्यादातर Princely States इंडिया के पार्ट बन गए और बाकी के पाकिस्तान के। तो हमने देखा कि 1885 से 1947 के बीच British Gov और इंडियन Princely States के बीच के Relations कैसे रहे। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.